Hello everyone, welcome welcome back to my channel Ritu's Notes. तो आज जो टॉपिक या आप कह सकते हो एक पोइट जिनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं वो हमारी वीडियो में, वो है Edmund Spenser. Edmund Spenser एक बहुत ही फेमस पोइट रह चुके हैं, आप सबने उनका नाम सुना होगा। तो आज इनके बारे में हम हमारी वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ कर लो, बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी मैं ऐसे वीडियोज डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो बिना देर किए let's get started. Introduction. The first truly natural poet after Chaucer is Edmund Spenser. Chaucer को हम सभी नेचुरल पोइट के नाम से जानते थे, लेकिन उनके बाद अगर किसी को नेचुरल पोइट कहा जाने लगा तो वो Edmund Spenser थे। He was educated at Cambridge University. उन्होंने अपनी पढ़ाई कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से कंप्लीट करी है। Charles Lamb calls Edmund Spenser the poet's poet. तो चार्ल्स लैम्ब जो थे उन्होंने Edmund Spenser के बारे में एक बात कही और उन्होंने लिखा था कि वो the poets poet हैं। This is because Spenser's poetry faculty was unique. और ऐसा इन्होंने इसलिए लिखा था स्पेंसर के बारे में क्योंकि स्पेंसर की जितनी भी पोइटिक आर्ट है वो बहुत ही यूनिक है। That is in the sense that he had excelled the poetic faculty of every other poet of England. तो ऐसा इन्होंने इसलिए भी कहा था कि इंग्लैंड में जितने भी पोइट्स थे उन सबसे ज़्यादा अच्छी पोइट्री Edmund Spenser ने लिखी थी और वो कुछ हटके लिखते थे। He established his greatness as a poet with the publication of his Shepherd's Calendar. Shepherd's Calendar एक बहुत ही फेमस वर्क है स्पेंसर की। तो जब ये शेफर्ड्स कैलेंडर पब्लिश हुई तब से स्पेंसर को एक ग्रेट पोइट माना जाने लगा था। It was his in Spenser that they looked for the fulfillment of the dreams in the field of poetry. तो जब भी अच्छी पोइट्री की बात आती थी तो सबके ख्याल में स्पेंसर ज़रूर आते थे क्योंकि उनकी पोइट्री बहुत फेमस और अच्छी हुआ करती थी। There are so many factors that make Spenser great. इन सब के अलावा भी ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं स्पेंसर के बारे में जो उनका नाम बहुत ऊंचा करती हैं। Spenser, master of poetic art. Spenser was a master of poetic art. Spenser poetry, poetic art या फिर पोइट्री के मास्टर कहे जाने लगे थे। He received the highest praise from all his contemporaries. तो जितने भी उस टाइप के कंटेम्प्रेरीज थे, कंटेम्प्रेरीज मतलब उस टाइम जिस टाइम के स्पेंसर पोइट रह चुके हैं उस टाइम पे और जितने भी राइटर्स और पोइट्स थे उन सबसे इन्हें बहुत प्रेज मिला, बहुत ही सराहना मिली थी इन्हें उन सबसे। His fame has not diminished since then. और उस टाइम से स्पेंसर का फेम अब तक कम नहीं हुआ है। Poets such as Milton, Dryden, Pope, Keats, Tennyson and Wordsworth have admired him sincerely. तो ये जितने भी फेमस पोइट्स राइटर्स के आप नाम देख रहे हो, Milton, poets, Keats, Tennyson, Wordsworth, जितने भी ये सब हैं उन्होंने बहुत प्रशंसा की थी स्पेंसर की। Lamb calls him the poet's poet और लैम्ब ने उन्हें the poets poet भी कहा था।
Throughout the seventeenth, eighteenth and nineteenth century, a number of poets followed him. और जितने भी सेवनटीन, एटीन और नाइनटीन सेंचुरीज के पोइट हैं या राइटर हैं, उन सबने इनका पाथ फॉलो किया था। They called him their master, और वो स्पेंसर को अपना मास्टर मानने लगे थे। And believed him as a guide and mentor, और वो अपना गाइड और मेंटर भी स्पेंसर को मानने लगे थे। Edmund Spenser was known as Prince of Poets, और उन्हें प्रिंस ऑफ पोइट्स भी कहा जाने लगा था। Because so many later English poets have learned the art of versification from him. ऐसा इसलिए कहा जाने लगा था क्योंकि वर्सिफिकेशन का मतलब है कि कोई भी चीज़ को जब आप पोइट्री या पोएम के फॉर्म में उतार देते हो, जैसे आपने कोई चीज़ देखी और उसे आपने उतार दिया एक पोएम के फॉर्म में, तो उसे वर्सिफिकेशन कहते हैं। उन्हें प्रिंस ऑफ पोइट्स इसलिए कहा जाने लगा था क्योंकि जितने भी उनके बाद लेटर इंग्लिश पोइट्स आए थे वो सारे इनसे वर्सिफिकेशन सीखे थे कि किसी भी चीज़ को कैसे खूबसूरती से एज ए पोएम उतार सकते हैं। Spenser set out to England's poetry as great as that of continental poet. Spenser इतनी अच्छी पोएट्री लिखते थे और वो इंग्लैंड से थे कि वो एक कंटिनेंटल पोइट के नाम से, मतलब कंटिनेंटल पोइट बन गए थे। वो बहुत फेमस हो गए थे, इंग्लैंड के बाहर भी उनका चर्चे होने लगे थे। He showed the world that modern England has capable of poetry as great as that of any other country. तो हर कंट्री से अलग-अलग फेमस पोइट आ रहे थे। तो जब स्पेंसर का नाम इतना ऊंचा गया तो उन्होंने ये प्रूव करके दिखाया कि इंग्लैंड से भी एक अच्छे पोइट आ सकते हैं। Thus we see that he is the poet's poet, और इसलिए इन सब फैक्टर्स से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि वो सच में द पोइट्स पोइट थे, इन द ट्रू सेंस, सच में थे। This is perhaps the best tribute that can be paid to him. और ये सबसे बेस्ट ट्रिब्यूट है, ये जो लाइन, अ, चार्ल्स लैम्ब ने उनके बारे में लिखी थी कि वो द पोइट्स पोइट हैं, ये द बेस्ट ट्रिब्यूट है जो हम स्पेंसर को दे सकते हैं। Characteristics of Spenser's poetry. Spencer's के बहुत अच्छे अच्छे फेमस पोइट्री थे और उनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थे। The five main qualities of Spenser's poetry are, और उनमें से कुछ गिनी चुनी फाइव क्वालिटीज़ हैं जो कि स्पेंसर्स की पोइट्री में हमें देखने को मिलती है, वो है अ परफेक्ट मेलोडी, बहुत ही अच्छी मेलोडी होती थी उनकी पोइट्री में। A rare sense of beauty, एक बहुत ही अलग सेंस ऑफ ब्यूटी थी जो हर किसी की पोइट्री में नहीं देखने को मिलती थी। अ स्प्लेंडिड इमेजिनेशन, बहुत अच्छी इमेजिनेशन थी, जो वो चीज़ देखते थे वो बहुत ही अच्छी इमेजिनेशन से वो उस चीज़ को एज ए पोएम उतार देते थे। प्योरिटी एंड सीरियसनेस, प्योरिटी भी थी और सीरियसनेस भी उनकी हर पोइट्री में रहती थी। अ डेलिकेट आइडियलिज्म, और एक डेलिकेट आइडियलिज्म होती थी which could make all natural and every common thing beautiful. तो जो भी चीज़ें वो अगर कॉमन और ऑर्डिनरी चीज़ें भी देख रहे हैं तो उसे बहुत ही खूबसूरती से अपनी पोएम में उतार देते थे। तो ये क्वालिटी भी स्पेंसर की पोएट्री में हमें देखने को मिलती है।
स्पेंसर्स नोटेबल वर्क, कुछ उनके मेजर वर्क्स हैं उनके बारे में हम डिस्कस कर लेंगे। There are many major and notable works of Spenser, ऐसे तो उनके बहुत सारे नोटेबल वर्क्स हैं, but two are world famous, लेकिन दो पूरे वर्ल्ड में फेमस है। दे आर एज फॉलोज, और वो हैं, पहला है हमारा the Shepherd's Calendar. It was Shepherd's first considerable poem, और ये sorry it was Spenser's first considerable poem, और ये स्पेंसर का पहला पोएम लिखा गया था। It is a pastoral poem, उसे पेस्टोरल पोएम कहा जाता है। Pastoral poem deal with the life of actual shepherds and country folk. तो ये पेस्टोरल पोएम उस पोएम को कहा जाता है जिनके बारे में एक्चुअल शेफर्ड्स यानी कि, अ, चरवाहे के बारे में लिखा जाता था और जिस कंट्री से वो बिलोंग करते थे उनमें उनके फोक के बारे में लिखा जाता था। Its essence lies in the simplicity of thought, और ऐसी पोएम्स के बहुत, अ, ही सिंप्लिसिटी, अ, मतलब आप कह सकते हो कैरेक्टरिस्टिक्स इन सारे पोएम्स की एक सिंप्लिसिटी थी। Spenser's experiment in a variety of meters in this poem, और स्पेंसर ने बहुत सारे मीटर्स के साथ एक्सपेरिमेंट किया था अपनी इस पोएम में। सेकेंड है हमारा द वर्ल्ड फेमस उनका एक पोएम द फेरी क्वीन है। It is Spenser's masterpiece, इसे स्पेंसर का मास्टरपीस कहा जाता है, एंड मोस्ट मेमोरेबल वर्क, और एक बहुत ही फेमस वर्क माना जाता है। The Faerie Queene is a combination of spirit of Renaissance with that of Reformation, और इनके दो मेजर टॉपिक्स जो इनके थीम है द फेरी क्वीन के वो है रेनेसा, रेनेसेंस और Reformation. The allegorical poem was to have been in 12 books, ये एक एलिगोरिकल पोएम है जिसे 12 बुक में कंप्लीट करना था, but only 6 books were completed, लेकिन सिर्फ 6 बुक्स कंप्लीट हो पाई है। The Faerie Queene was sorry has been described as an epic, और इसे एपिक भी कहा जाता है। फाइनली हम इसे कंक्लूड करेंगे। Conclusion, to sum up we can say that Spenser rendered a very great service to English poetry. तो इन सब, अ, जो भी हम फैक्टर्स अभी पढ़े Edmund Spenser के बारे में, उन सबसे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जब हम इंग्लिश पोइट्री या इंग्लिश, अ, लिटरेचर की, अ, हिस्ट्री पलटा करके देखेंगे तो स्पेंसर उसमें बहुत ही वाइटल रोल प्ले किए हैं। He contributed to English poetry and earned the title of poet's poet, और उन्होंने इतनी अच्छी पोइट्री लिखी और अपना कंट्रीब्यूशन दिया इंग्लिश पोइट्री में कि उन्हें द पोइट्स पोइट कहा जाने लगा। तो ये थी आज की मेरी वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है, आपके सिलेबस की हो, आपको मेरा समझाने का तरीका पसंद आता है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, शेयर भी कर देना अगर हो सके तो, और सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया हो तो प्लीज़ कर लेना, बेल आइकन हिट कर देना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।